आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
जो है एक जो है हमको पैराग्राफ दिया गया है, ठीक है। उस पैराग्राफ के बेस पर जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है, मतलब इस पैराग्राफ का जो है ये थर्ड वाला क्वेश्चन जो है ये हमको दिया गया है, ठीक है। सो यहाँ पर जो है जो मोटा मोटा चीज़ जो है इस पैराग्राफ को वो मैं बता देता हूँ। तो जो boiling point और freezing point है ये आपका अफेक्ट करता है जब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जो है ऐड करते हैं, ठीक है, ठीक। तो आपका freezing point जो है ये आपका कम होता है, depression in freezing point, और जो आपका boiling point जो है वो आपका बढ़ता है, ठीक है। ये इतनी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो जो freezing point है directly correlated to the concentration of the solute dissolve in the solvent, ठीक है, ये भी है। इसके बाद जो है अगर हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जो है डालते हैं तो आपका जो है freezing point जो है ये आपका डिक्रीज हो जाता है, depression in freezing point बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है एलिवेशन इन boiling point हो जाता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और colligative प्रॉपर्टीज़ के अंतर्गत जो है आपके क्या क्या आते हैं, freezing point depression, ठीक है, ठीक है, vapour pressure lowering, boiling point elevation and osmotic pressure, ठीक है। और ये जो है किस पर डिपेंड करते हैं, सॉल्यूशन that depends जो भी colligative property only on identity of the solvent and the concentration of solute and characteristic are not depending on the solutes identity, ठीक है। इतना चीज़ जो था इस पैराग्राफ में जो है हमको समझने लायक। अब जो है हमारा क्वेश्चन जो है वो हम देखते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन दिया गया है वो हमारा क्या है, यहाँ पर जो है ये क्या है कि assume three samples of juices A B C have the glucose as the only sugar present in them. The concentration of sample A B C are zero point one, zero point five and zero point two molar respectively. Freezing point will be highest for the fruit juice, ठीक है। तो जो freezing point होगा वो आपका जो है यहाँ पर किसके लिए हाईएस्ट होगा वो हमको बताना है, ठीक है। तो depression in freezing point का जो फॉर्मूला होता है वो क्या, डेल्टा टी एफ, ठीक है, चेंज इन दी मतलब freezing point, ये आपका delta T F is equal to क्या होता है, I dot K F dot M, ठीक है। तो ये I dot into M जो है ये क्या है आपका यहाँ पर हो जाएगा Delta T F is directly proportional to C net, ठीक है। यहाँ डेल्टा टी एफ की बात हो रही, तो जो change in the freezing point, ठीक है, वो उसी का ज़्यादा होगा जिसका कंसंट्रेशन जो है ज़्यादा होगा, ठीक है। तो अगर हम बात बोलें कि यहाँ पर जो है 0.1 है, ठीक है, ये आपका 0.5 है और ये 0.2 है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर देखें डेल्टा टी एफ ज़्यादा, मतलब ये हो गया कि डेल्टा टी एफ जो है ये ज़्यादा होगा जब आपका सी नेट जो है ये ज़्यादा होगा, ठीक है। और डेल्टा टी एफ अगर ज़्यादा हो गया तो मतलब जो है जो freezing point पहले था और जो अब हो गया उसमें जो है चेंज जो है ज़्यादा हो गया, तो freezing point जो है, freezing point जो है वो और कम हो गया, freezing point जो है और डिक्रीज हो गया। जितना ज़्यादा आपका डेल्टा टी एफ में चेंज आएगा freezing point उतना कम हो जाएगा। जब freezing point कम के सबसे कम जो है किसके लिए हो जाएगा, पॉइंट फाइव के लिए, इसका कंसंट्रेशन जो है सबसे ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इसका freezing point जो है सबसे कम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद कौन आ जाएगा, आपका सी वाला आ जाएगा, ठीक है। और जो सबसे कम freezing point में जो है कमी आएगी वो आपका जिसका कंसंट्रेशन जो है सबसे कम है, ठीक है, आ, वो आपका आएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो है कमी बता रहा हूँ कि जो सबसे कम ही जो freezing point में जो कमी आएगी वो सबसे कम किसमें आएगी, वो कम कंसंट्रेशन वाले में आएगी, ठीक है। सो इसका मतलब हो गया इसका freezing point जो है ज़्यादा होगा क्योंकि थोड़ा सा कम हुआ होगा जो आपका दिया रहा है उससे थोड़ा सा नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जो है ऐड कर दिया तो उससे थोड़ा सा कम हो गया। तो इन सब की कंपैरिजन में जो है इसका जो है ज़्यादा हो जाएगा, मतलब ए जो है इसका जो है हाईएस्ट हो जाएगा freezing point, ठीक है। So option A is the correct answer, ठीक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।